हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज से अपने गणित की कहानी को। क्या है ये गणित की कहानी? और आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें, चाहे आप SSC GD की तैयारी कर रहे हो, आप वन रक्षक की तैयारी कर रहे हो, आप PATWARI की तैयारी कर रहे हो, आप शिक्षक भर्ती का तैयारी कर रहे हो, आप किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, ये जो maths हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं, ये जो maths हम शुरू करने जा रहे हैं, ये हर एक एग्जाम के लिए यूजफुल होगा। अंक गणित के नाम से जाने जाने वाला ये maths बहुत ही खतरनाक तरीके का है, बट हमने उसको बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से डिफाइन किया है, बहुत ही अलग तरीके से डिफाइन किया है। यूट्यूब के इतिहास में सबसे पहली बार इस तरीके से चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इस बात की हम आपको श्योरिटी देते हैं और यकीन मानिए जब चीज़ें हम शुरू करेंगे पढ़ना तो आप खुद कहेंगे कि वाह क्या बात है। अब समझते हैं आगे कैसे हम चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो पूरा का पूरा जो अंक गणित है, पूरा का पूरा जो आपका अरिथमेटिक है, वो सारा का सारा अरिथमेटिक हमने केवल और केवल आपके छः अध्याय में क्लियर किया हुआ है। आप ये छः अध्याय पढ़ लेते हैं तो आप आपकी एग्जाम में हंड्रेड परसेंट स्कोर तो करेंगे ही करेंगे, पर यकीन मानिए ये खत्म होने के बाद आप खुद गणित के एक एक्सपर्ट टीचर बन चुके हो। तो बढ़ते हैं अपने चैप्टर नंबर वन की तरफ, शुरू करते हैं। टाइम आपका कीमती है ये जानते हैं हम, तो शुरू करते हैं कहानी को। सबसे पहला अध्याय अपना होगा संख्याओं का ज्ञान। गणित को शुरू करने से पहले हमें संख्याओं का ज्ञान होना जरूरी है। तो शुरू करते हैं बिल्कुल शून्य से लेके। अगर आपका गणित में इंटरेस्ट कभी ना रहा हो, आप गणित में एकदम शून्य रहे हो, तो इस शून्य को सौ कैसे बनाते हैं ये हम जानते हैं। बस आपको बने रहना है हमारे साथ एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला अध्याय शुरू कर रहे हैं, अपनी class वन रहेगी ये, ठीक है। अब इस class वन में क्या रहेगा, मैं आपको ये वीडियो, ये पूरी class पढ़ाने वाला हूं। उसके बाद इस class का पूरा नोट्स आपको मिल जाएगा। कैसे मिलेगा वो आपको एंड में बताएंगे, या कहीं भी बीच वीडियो में आपको ये मैं एक्सप्लेन कर दूंगा कि ये class आपको कहाँ से मिलेगी, ये वीडियो के साथ नोट्स कहाँ से मिलेगा, और जो इस class में हमने पढ़ा आज ही आपको इसका टेस्ट मिल जाएगा। आपको कुछ प्रश्न दिए जाएंगे जिनका आप ऑनलाइन टेस्ट दे रहे होंगे और आप अपने खुद का एनालिसिस कर रहे होंगे कि हमारे टेस्ट में कितने नंबर आए, जिससे आप ये समझ पाएंगे कि कितनी चीज़ें हमें समझ आई और कितनी समझ नहीं आई, ताकि हमें क्या और रिपीट करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। वीडियो के बीच में एंड में मैं कहीं भी ये चीज़ आपको बता दूंगा कि आपको नोट्स कैसे मिलेगा और आपको टेस्ट सीरीज कैसे मिलेगी। क्लियर है? चलो तो कहानी को बड़े प्रेम से बड़े अच्छे से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली कहानी शुरू करते हैं अपन यहाँ से। आज की पूरी class में, आज की पूरी class में हम कितनी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, तो हम कहानी को शुरू करेंगे यहाँ से और एंड करेंगे यहाँ पर।
अभी आप ये दिमाग मत दौड़ाओ कि ये क्या चीज़ें लिखी है। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ यहाँ से और यहाँ तक हमको जाना है, फिर वो चाहे class एक घंटे की हो, आधे घंटे की हो या डेढ़ घंटे की हो। ऐसा क्यों? क्योंकि मैं पर्टिकुलर एक घंटा आपको नहीं पढ़ा सकता। आप खुद सोचिए, अगर आप मूवी देखने गए हैं और आपको तीन घंटे की मूवी रोज दस मिनट बताएं, आज मैं दस मिनट दिखा दूं, कल फिर दस मिनट दिखा दूं, परसों फिर, तो यकीन मानिए पूरी मूवी खत्म होने पर खत्म होने पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। तो वैसे ही इस चैप्टर की कहानी है। यहाँ से मैं शुरू करूंगा, यहाँ तक एंड करूंगा। मेरे हिसाब से ये एक मूवी हो गई, अगली मूवी अपन अगली class में देखेंगे, बरोबर है। चलिए शुरू करते हैं भैया। तो शुरू करने से पहले मैं थोड़ी सी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि जब हम स्कूल गए थे तो बचपन में बचपन में सबसे पहली class में सबसे पहली class में टीचर ने maths में हमें क्या पढ़ाया था, आप बताएं क्या पढ़ाया था maths में? तो सारे बच्चे कह रहे होंगे कि सर हमें maths में काउंटिंग सिखाई थी, गिनती सिखाई थी, एक दो तीन चार पाँच, जीरो नहीं बोला उन्होंने। कभी भी जब आप स्कूल गए थे, पहली बार जब आप स्कूल में बैठे थे तो टीचर आपको गिनती सिखा रहा था और गिनती शुरू हो रही थी एक से, जीरो से नहीं हो रही थी। हालांकि जीरो होता है, पर क्या आपको शुरू में जीरो सिखाया था? नहीं, पहले आपको एक दो तीन काउंट करना सिखाया। तो सबसे पहले कहानी शुरू हुई कहाँ से? एक से। एक दो तीन चार पाँच सिक्स सेवन आठ नाइन, ऐसे ये कहानी चली जा रही होगी। ऐसे ही ये जो गिनती हमने सीखी, जो हमें टीचर ने सबसे पहले सिखाई थी, इनको हम कहते हैं प्राकृत संख्याएं। इंग्लिश में बोले तो नेचुरल नंबर, इन्हीं को हम कहते हैं प्राकृत संख्याएं। हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे हों जो ऑलरेडी चीज़ें पढ़ चुके हैं, पर बेटा यकीन मानिए आपने कहीं भी पढ़ा हो, कुछ भी पढ़ा हो, कैसे भी पढ़ा हो, इस वीडियो के एंड तक आप ये समझ जाओगे कि हमने बहुत कुछ नया सीखा। भले आप इस चैप्टर के एक्सपर्ट क्यों ना हो, आपको भी यहाँ बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलेगी, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। बस आपको बने रहना है। और अगर आप केवल maths स्टार्ट कर रहे हैं, अभी आपने पढ़ना शुरू किया है, तो आपके लिए यहाँ पर जीरो से लेके हम एंड तक, हीरो तक कंटेंट कवर करवाएंगे। तो आप भी बिल्कुल बेफिक्र होकर चीज़ों को बेहतरीन तरीके से कंसंट्रेशन होके, कंसंट्रेट होके चीज़ों को देखें, नोट्स लेके बैठें, बढ़िया से नोट्स बनाते भी चलें। हालांकि मैं आपको पीडीएफ नोट्स दूंगा, बट फिर भी आप पेन कॉपी लेके बैठें, ठीक है। चलिए, तो काउंटिंग नंबर्स जो होते हैं, गिनने वाली जो संख्याएं होती है, उन्हीं को हम बोलते हैं प्राकृत संख्याएं। ध्यान रहे, यहाँ पर मैंने वन लिखा है, फिर टू लिखा है, फिर थ्री लिखा है। 1.5 यहाँ नहीं है, डेढ़, दो, सवा दो, पौने दो, आधा, दूधा, बटे वाली संख्या हम नहीं ले रहे हैं। काउंटिंग नंबर्स मतलब या तो एक या सीधा दो या सीधा तीन। जैसे मान लो मेरी class है, class में अगर मैं काउंट करने बैठूंगा तो ये वन टू थ्री। अब मान लो कोई बच्चा बहुत ही बारीक है, बहुत ही छोटा है, पतला है, तो मैं उसको 3.5 नहीं बोलूंगा, वो फोर ही है, चाहे वो मोटा हो चाहे पतला हो, वन टू थ्री फोर ही काउंट करूंगा। वैसे यहाँ पर कहानी है, वन टू थ्री, यहाँ पर बीच में वन पॉइंट फाइव होता है, बट हम उन नंबरों की बात अभी बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। जैसे हमने स्कूल में शुरू में पढ़ना शुरू किया था वही कहानी है, आपको कुछ भी कुछ पता नहीं है, केवल ये जो दिख रहा है यही है। तो इनको हम कहते हैं प्राकृत संख्याएं, इंग्लिश में इनको कहते हैं सर नेचुरल नंबर। इंग्लिश में क्या कहते हैं? नेचुरल नंबर। अब अगर हम आगे बढ़ें, किसी बच्चे ने बोला सर इसके बाद हमने जीरो भी सीखा, क्या सीखा भाई आपने? जीरो। तो जो जीरो है, अगर अपन अगर अपन इन प्राकृत संख्याओं में जीरो को भी इंक्लूड कर दें तो ये सारा का सारा ग्रुप जो है ये कहलाएगा पूर्ण संख्याएं। क्या कहलाएगा सर? पूर्ण संख्याएं। कहने का मतलब मेरे बेटा ये है कि पूर्ण संख्याओं में और प्राकृत संख्याओं में कोई फर्क बहुत ज्यादा नहीं है, केवल एक शून्य की वजह से ये प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाने लग गई, इतना सा फर्क है। तो मैं ये कह सकता हूं कि सारी की सारी प्राकृत संख्याएं पूर्ण संख्याएं है, पर वो प्राकृत भी है। बात समझ में? ये सारी की सारी पूर्ण संख्याएं भी है, पर इसमें एक जीरो भी आता है, ठीक है। तो जीरो से लेके इनफाइनाइट तक क्या होगी? पूर्ण संख्या है। मतलब आपसे अगर पूछा जाता है कि सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या है तो आप क्या आंसर देंगे? वन। अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है तो आप क्या आंसर देंगे? जीरो। बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपके सामने और भी लेने वाला हूं, पहले समझ ले चीजों को। फिर बात आई कि सर ये जो माइनस वाले नंबर है ना, माइनस वाले, इनका क्या, ये क्या है? Minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे अप टू सो ऑन। तो ये जो माइनस वाले नंबर हैं, अगर अपन इनको भी, अगर ये सारे के सारे प्लस वाले नंबर, माइनस वाले नंबर और जीरो सबको ले लें, प्लस वाला भी ले लिया, माइनस वाला भी ले लिया और जीरो को भी ले लिया, तो ये सारे के सारे जो नंबर हैं ये कहलाते हैं पूर्णांक। क्या कहलाते हैं? पूर्णांक। और इनको इंग्लिश में कहते हैं सर इंटीजर। क्या बोलते हैं? इंटीजर। और इसको डिफाइंड हम जेड से करते हैं, क्यों? क्योंकि ये जो नंबरों की खोज की थी वो साइंटिस्ट, वो मैथमेटिशियन, वो गणितज्ञ का नाम था जहलीन, इसलिए वो उनके नाम पर जहलीन के नाम से जाने जाते हैं। इंटीजर मतलब आई से डिफाइंड नहीं होता है, वो जेड से डिफाइंड होता है, बट फिर भी कुछ बुक्स में आई लिखा होता है। तो कहीं पर अगर जेड लिखा है तो आप समझ जाएं कि वो पूर्णांक की बात कर रहा है। तो अब आपको ये कहानी समझ में आ गई कि एक से लेके अगर हम गिनना शुरू करते हैं तो जो काउंटिंग नंबर्स है, जो गिनने वाली संख्याएं, वो क्या कहलाएगी? प्राकृत संख्याएं। अगर उसमें जीरो भी इंक्लूड कर दें तो फिर ये ग्रुप कहलाएगा पूर्ण संख्याएं। और अगर हम माइनस वाली संख्याएं, प्लस वाली संख्या और जीरो को भी ले लें तो ये क्या कहलाएगी? पूर्णांक। फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं, अभी तक हम जिन नंबरों की बात कर रहे हैं वो अपने आप में पूरे पूरे हैं, आधे, दूधे, सवा दो, पौने दो, डेढ़, ढाई, ये सब कुछ भी नहीं है। इन सब की बातें अपन आगे करेंगे। बात समझ में आ गई? तो पूर्णांक का मतलब ये होता है कि अपने आप में नंबर पूरा होना चाहिए, आधा दूधा नहीं होना चाहिए। या तो वो वन हो, या तो वो टू हो, या तो माइनस वन हो, या तो माइनस टू, या तो जीरो हो, पर पूरा पूरा होना चाहिए। One point five, two point five, root three, two by five, ये सब नहीं चलेगा। चलिए, तो आई होप कि आपको चीजें समझ में आ गई होगी। अब एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। प्राकृत संख्या क्या होती है सर? तो लिखने को अगर हम चाहें तो प्राकृत संख्याओं का मतलब होता है सर वन टू थ्री फोर, ठीक है? किसी को डाउट यहाँ तक? तो वन टू थ्री फोर यही संख्या कहलाती है प्राकृत संख्या। गिनने वाली संख्याओं को ही हम प्राकृत संख्या कहते हैं, ठीक है? Counting numbers is also known as natural number. पूर्ण संख्या क्या होती है? तो सर ये शुरू होती है ज़ीरो से, zero one two three four up to so on, ठीक है? पूर्णांक क्या होते हैं सर? तो पूर्णांक जो होते हैं वो अनंत से चले आते हैं, minus two minus one zero आएगा, फिर वन आएगा, फिर टू आएगा और इधर चले जाएँगे। तो ये हो गए पूर्णांक, ठीक है? अब बात करते हैं सम और विषम संख्याओं की। तो सम संख्या क्या होती है सर? ऐसी संख्याएँ, ऐसी संख्याएँ जो दो से, दो से क्या हो जाए, दो से डिवाइड हो जाए, डिवाइड हो। या फिर मैं एक और भाषा में कह सकता हूं कि दो का जो पहाड़ा है ना, दो का पहाड़ा बीस तक नहीं होता सर, बाईस भी दो के पहाड़े में आता है, चौबीस भी आता है, तो ये दो का पहाड़ा चले जाता है। तो मैं कह सकता हूं कि जो दो का पहाड़ा है वही, वही क्या है, वही सम संख्या है। क्या है? सम संख्या है। विषम संख्या की बात करें तो हम कह सकते हैं जो दो से डिवाइड ना हो, जिसमें दो का भाग ना जाए, जिसमें दो का भाग ना जाए, डिवाइड ना हो। या फिर कह सकते हैं जो दो के पहाड़े में ना आए, जो दो के पहाड़े में ना आए, दो के पहाड़े में ना आए, ठीक है। तो सम संख्या और विषम संख्या आपको बेहतर पता चल गई क्या होती है सम संख्याएं। तो अगर हम इसका एग्जाम्पल लिखना चाहें तो सम संख्याएं होती है सर दो, चार, छः, आठ, दस ऐसे, ठीक है। ऐसे ही अगर हम विषम संख्याओं की बात करें तो ये क्या होती है, एक, तीन, पाँच, सात एंड सो ऑन। क्लियर बात यहाँ तक? तो सम और विषम संख्या आपको समझ में आ गई, पांच चीज समझ में आ गई। अब मेरा थोड़ा सा पढ़ाने का तरीका भी अलग होगा। अगर हमने इतनी चीजें हम समझी है तो इसको थोड़ा और डिटेल में समझ लेते हैं। इतनी चीजें तो हर एक बच्चे ने समझी होगी, हर एक बच्चे को आता होगा, पर फिर भी बच्चा क्वेश्चंस आंसर गलत लगा रहा होगा, तो हम थोड़ा सा उनकी प्रैक्टिस पे चलते हैं और समझते हैं चीजों को। कॉन्सेप्ट ऑफ रामानुजन, ठीक है। अब ये क्या है कॉन्सेप्ट ऑफ रामानुजन, उसको अपन समझ लेते हैं। उससे पहले एक और चीज कवर कर लेते हैं, इसको थोड़ी देर के लिए स्किप करते हैं, फिर हम आएंगे कॉन्सेप्ट ऑफ रामानुजन पर। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं बेटा, सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या होगी? सबसे छोटी प्राकृत संख्या, तो आप क्या बताएंगे? बताएं। प्राकृत संख्या है कहां से शुरू होती है? एक से। तो सबसे छोटी प्राकृत संख्या क्या हो जाएगी आपके पास? एक। अगर आपसे कोई पूछ ले कि सबसे छोटी, सबसे छोटी कौन सी संख्या, सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या होती है? तो आप क्या बताएँगे? तो आंसर होगा सर ज़ीरो। अगर आपसे पूछ ले सबसे छोटी, अगर आपसे पूछ ले सबसे छोटी सम संख्या क्या होगी? सम प्राकृत लिख लो इसको, सबसे छोटी सम प्राकृत, प्राकृत भी होना चाहिए और सम भी होना चाहिए, सम प्राकृत संख्या। तो सम कौन सी होती है? सम मतलब जो दो के पहाड़े में आए, तो दो के पहाड़े में सबसे पहले दो ही आता है। अगर आपसे पूछ ले सबसे छोटी विषम प्राकृत, क्या पूछ ले? विषम प्राकृत, तो आपका आंसर होगा सर वन। ठीक है, ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को आपको मिल सकते हैं। पूछ सकता है प्रथम पाँच प्राकृत संख्याओं का योग बताओ, प्रथम पाँच प्राकृत संख्याओं का योग। तो अब आप सोचना कि प्रथम पाँच प्राकृत संख्याएँ कौन सी होगी? सर पाँच प्राकृत संख्याएँ, तो पहली होगी one two three four five. प्राकृत मतलब क्या राजा? काउंटिंग नंबर, गिनते कहाँ से हैं? एक से। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच बोला था, पाँच लिख ली। इनका योग निकालना है तो सबको जोड़ के आप बता दो कि कितना हो गया, पंद्रह। कितना आ गया? पंद्रह। अगर आपसे पूछ ले प्रथम पाँच, अगला सवाल आपका जो कि है वो क्या है, अगर आपसे पूछ ले कि प्रथम पाँच, प्राकृत नहीं बोला, प्रथम पाँच बोल दिया, पूर्ण संख्याओं का योग बताओ, प्रथम पाँच पूर्ण संख्याओं का। तो अब आप यहाँ थोड़ा सा कुछ बच्चे गलती करेंगे, इस बात को ही आपको समझना है। प्रथम पाँच, पाँच संख्या लेनी, कितनी लेनी है? पाँच। और कौन सी? पूर्ण। तो पूर्ण संख्या शुरू कहाँ से होती है सर? पूर्ण संख्या शुरू होती है जीरो से, एक हो गई, फिर क्या आएगा? एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच नहीं आएगा, क्योंकि हमें पाँच संख्याओं का बोला था। एक से लेकर चार तक कितनी हो गई? चार, और एक जीरो आ गया है पाँच, क्योंकि ये पूर्ण संख्या है, शुरू जीरो से होती है, तो चार तक जाने पर ही पाँच हो जाएगी। तो इनका योग कितना हो जाएगा सर? इनका योग हो जाएगा दस। बस यही आपको समझना होता है। क्लियर? अब एक सवाल ऐसा भी हो सकता है, देखो आपको लैंग्वेज को बड़ा बेहतरीन तरीके से समझना पड़ेगा। कभी कभार क्या होता है, सब कुछ आते हुए गलत हो जाती है चीजें। यहाँ पर पूछा है प्रथम पाँच पूर्ण संख्याओं का योग, ठीक है। सवाल को देखो कैसे बदला जाता है। पूछ लेगा, पूछ लेगा प्रथम पाँच तक की, क्या बोलेगा? प्रथम पाँच तक की पूर्ण संख्याओं का योग, प्रथम पाँच तक की पूर्ण संख्याओं का योग। अब देखो यहाँ पर सवाल में फर्क कैसे आ गया। अब हमें पाँच संख्याएँ नहीं लेनी है, हमें पाँच तक लेना है, प्रथम पाँच तक, ठीक है। इसमें प्रथम हटा दो या लगा भी दो, कोई दिक्कत नहीं। प्रथम पाँच तक, तो प्रथम कौन सी आएगी? शुरू की जीरो, फिर एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच। तो संख्याएँ कितनी हो जाएगी? छह हो जाएगी।
प्रथम पाँच नहीं बोला है राजा, प्रथम पाँच तक बोला है, तो आपको पाँच तक जाना पड़ेगा। जब प्रथम पाँच तक जाओगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा? पाँच तक जाना है ना हमें, चार तक थोड़ी जाना है, पाँच तक जाना है, तो छह संख्या हो जाएगी। इस केस में फिर से आंसर आ जाएगा आपका क्या? पंद्रह। तो क्वेश्चन एग्जाम में अगर देखने को मिलता है तो पहले ध्यान से उसे पढ़ें क्या लिखा है और हमें आंसर क्या देना है। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। यहाँ तक आगे बढ़ते हैं। अब चलो यार, ये तो एक बात हो गई कि प्रथम पाँच बोला, क्या बोला उसने? प्रथम पाँच। मान लो कभी उसने बोल दिया प्रथम सौ प्राकृत संख्याओं का योग क्या होगा, प्रथम सौ है ना, 101 लिख देते हैं, 101 प्राकृत संख्याओं का योग, प्राकृत संख्याओं का योग क्या पूछा है? शुरू की 101, मतलब प्राकृत कौन सी होती है? गिनने वाली, मतलब एक दो तीन चार पांच, कहां तक? 101 तक, एक से लेके 101 तक, इनका हमसे योग पूछा है। तो अब आप में से कई बच्चों को होगी दिक्कत, बहुत सारे बच्चे हो सकता है पहले कहीं पढ़ा हो तो वो अपने तरीके से आंसर लाएंगे, पर यकीन मानिए तरीका अगर सही रहा तो आंसर ओरली आता है, पेन चलाने की रिक्वायरमेंट है ही नहीं। तो पहले आप करें खुद से जिनको आता है, फिर आप ये देखें कि आपने जो किया है और हम जो बताया उसमें फर्क क्या आ रहा है। ठीक है, तो हमें निकालना एक धन दो धन तीन, कहाँ तक? 101 तक, इसको जोड़ना है। तो जो बच्चे ऐसे जोड़ने में लगे ना कि एक में दो जोड़ा, फिर दो में तीन जोड़ा, फिर तीन में चार जोड़ा, फिर पांच, तो वो जोड़ना बंद कर दें, शांति से केवल बैठे, आप गलत जा रहे हैं, आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो इस सवाल को समझने के लिए समझते एक छोटी सी कहानी। तो आइए कहानी पर आते हैं। कहानी क्या है? कहानी है रामानुजन नाम के एक साइंटिस्ट की, एक गणितज्ञ की, एक गणित के महान गणितज्ञ हैं और अच्छी बात यह है कि ये भारत के गणितज्ञ हैं। ठीक है, अब इन गणितज्ञ क्या, जब ये स्कूल में एक छात्र थे, जब स्कूल में ये पढ़ रहे थे तो इनके जो टीचर थे पीपल के पेड़ के नीचे पढ़ाते थे और उस टाइम के टीचर में भी थोड़ी सी थी मक्कारी। तो वो मक्कारी क्या थी कि किसी दिन इनके गुरुजी को ये लगा कि आज मुझे आराम करना है, तो उन्होंने आके सभी बच्चों से कहा कि बेटा एक से लेके सौ तक की गिनती लिखो। ऐसा क्यों कहा रामानुजन के टीचर ने, गुरु ने, कि अगर ये सौ तक गिनती लिखेंगे तो इनको थोड़ा टाइम लगेगा और टाइम लगेगा तो मैं आराम करूंगा। पर जैसे उन्होंने ऐसा कहा कि एक से सौ तक गिनती लिखी है, तो तुरंत रामानुजन ने कहा सर हो गया। अब कैसे लिखा रामानुजन ने? उसने थोड़ा सा स्मार्ट वर्क किया। क्या किया उसने? ऐसे लिखा एक दो तीन, डैश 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 लगा दिया और लिख दिया सौ, हो गई सौ तक गिनती।
बताइए, आप दुनिया में कहीं भी ऐसा लिख दो और पूछो कि क्या लिखा है तो वो यही कहेगा कि एक से सौ तक की गिनती है। बोलो हाँ या ना। और टीचर ने यही बोला था कि एक से सौ तक गिनती लिखी है। अब आप एक से सौ तक लिखोगे तो भी वही बात है, और अगर ऐसे लिख दिया तो भी वही बात है, क्योंकि पूरी दुनिया इसको एक से सौ तक गिनती ही मानती है। बात समझ में आ रही है? तो हुआ क्या, रामानुजन ऐसे लिख दिया और बोल दिया सर हो गया। तो फिर क्या हुआ आगे? आगे की कहानी में ये हुआ कि फिर चूंकि टीचर को तो आराम करना था भाई, उनको तो आ रही थी नींद, किनको? रामानुजन को। तो उन्होंने कहा बेटा एक काम कर, अब सबको जोड़, मतलब एक धन दो धन तीन धन चार ऐसे। तो मैं यहाँ पर फिलहाल के लिए 101 लिख लेता हूँ आपको समझाने के लिए। हम यहाँ तक जोड़ेंगे, यहाँ तक नहीं, हम यहाँ तक जोड़ेंगे, एक और ज्यादा जोड़ेंगे, ठीक है। चलिए कैसे जोड़ते थे? तो जैसे ही रामानुजन के टीचर ने कहा सबको जोड़ो, तो सारे बच्चे लग गए भेड़ चाल में। वो एक में दो जोड़ रहे हैं, दो में तीन जोड़ रहे हैं, तीन में चार जोड़ रहे हैं, ऐसे फिर पाँच, फिर पचास, फिर इक्यावन। ऐसे तो संभव है ही नहीं, और यही तो टीचर चाहते थे। पर तुरंत रामानुजन ने कहा कि सर आंसर आ गया। अब बताओ रामानुजन ने कैसे आंसर लाया होगा? तो रामानुजन ने एक तरीका लगाया। अब वो तरीका क्या है पहले उसको समझते हैं। देखिए हमारे पास था एक सवाल जिसको करने के लिए हम समझ रहे हैं किसकी कहानी, रामानुजन की। अब रामानुजन ने जो आंसर दिया उस आंसर को कैसे दिया उसको समझ ले कि हमें एक और कहानी पे जाना पड़ेगा। तो कहानी क्या है उसको फिर से समझते हैं आगे। हम 101 तक नहीं, पहले 5 तक को समझते हैं कि 5 तक की संख्या को अगर हम जोड़ना चाहें तो कैसे कैसे जोड़ सकते हैं। जैसे लिखा है एक धन दो धन, भैया बने रहना, यही तो है पिक्चर का रोल। आपको मैं इसलिए लंबी कहानी बता रहा हूं कि जहां एक बार चीजें आप मैच कर गए ना तो तो फिर खेल खत्म है इसका। आप जीवन में चाहोगे तो भी ना भूल पाओगे। तो समझते रहना, मैं इसको स्किप कर रहा हूं। हमें 101 तक जोड़ना है, कैसे जोड़ना है पहले उसको समझ तो लें कि कैसे जोड़ा जा सकता है। रामानुजन ने ऐसा क्या कर लिया, ऐसे कैसे जोड़ दिया, तो उसको समझने के लिए पहले एक छोटा सवाल मैं आपको दे रहा हूं, उसको अगर आप समझ गए तो ये आपके लिए हलवा हो जाना है, ठीक है। चलो समझते हैं। तो बेटा एक धन दो धन तीन धन चार धन पांच, बस इतने नंबर को लेते हैं और समझते हैं। सर इसको जोड़ कैसे कैसे सकते हैं हम ये समझें, कैसे कैसे हम इसे जोड़ सकते हैं। तो मेरे पास एक तरीका है सिंपल सा, जो कि हर एक जानता है। एक बच्चे ने कहा सर एक धन दो तीन, तीन और तीन छः, छः चार दस, दस पाँच फिफ्टीन, बोलो हाँ या ना। तो उसने ऐसे जोड़ के बता दिया सर आंसर कितना आ गया पंद्रह। मैंने कहा कोई और तरीका यार बेटा, कोई और तरीका, किसी और तरीके से हम जोड़ सकते हैं। तो दूसरा बच्चा बोल रहा है सर ऐसे भी जोड़ सकते हैं, तीन गुणा पांच बराबर पंद्रह। मैंने कहा यार ये क्या, ये कैसे लिख दिया तूने? तो कह रहा कि सर ये कितने टर्म है, पांच है। तो उसने ये कहा कि सर ये है मिडिल टर्म, ये क्या है मिडिल टर्म, जो सीरीज है उसका बीच का पद उठा लो और उसको मल्टीप्लाई कर दो नंबर ऑफ टर्म से, तो भी योग आता है। क्या निकाल रहे हैं हम, सम निकाल रहे हैं। तो सम या तो आप ऐसे एक एक नंबर जोड़ो या फिर आप क्या करो, sum equal to, sum equal to middle term multiply number of term कर लो। मतलब सीरीज का बीचों बीच का जो पद है उसको गुणा कर लो कितने पद हैं उससे। तो आप अगर तीन को गुणा करोगे पांच से तो आंसर वैसे भी पंद्रह आ रहा है। तो सीधा ही बोल दिया तीना पंजे पंद्रह।
अब फिर हमारे मन, देखो मैं डाउट एक भी आपको छोड़ के नहीं जाऊँगा। क्यों ऐसा? क्यों सर बीच को पद को गुणा करने पर पंद्रह आ रहा है? ये समझते हैं। तो मुझे एक बात बताओ, तुम्हें ये क्या दिख रहा है? तुम्हें ये दिख रहा है एक धन दो धन तीन धन चार धन पाँच। पर रामानुजन ने मन की आँखों से देखा, आँखें खुली करके देखोगे तो आपको यही दिखेगा जो है। पर अगर थोड़ी देर आप शांत मन से आँख बंद करके सोचोगे तो आपको दिखेगा कि सर ये सब तीन तीन लिखा है, ये भी तीन है, ये भी तीन है, ये भी तीन है, ये भी तीन है और ये भी तीन है। तीन पाँच बार लिखा है तो तीन पाँच बार है मतलब तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा। बोले कैसे सर? तो समझते हैं कैसे, कैसे रामानुजन को ये तीन दिख रहा था। देखो भैया ये तो तीन है ना, मानते हो ना? अगर मैं यहाँ से एक उधार ले लूँ और इसको दे दूँ, चार के पास से एक ले लेंगे तो कितना बचेगा? तीन, और वो एक इसको दे दो तो कितना हो जाएगा? तीन। पाँच के पास से दो उधार ले लो तो कितना बचेगा? तीन। जो दो उधार लिया वो इसको दे दो कितना हो जाएगा? तीन। कुल मिला के डेटा वही है, गया कहीं नहीं है। आप चाहे इसको इकट्ठा करो चाहे इसको इकट्ठा करो, आंसर वही आना है तो वही। तो कुछ लोग इसको जोड़ने में लगे हैं और रामानुजन इसको जोड़ने में लगा था। कुछ बात समझ में आई हो तो कमेंट में लिखना, हाँ सर मजा आ गया, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो भी लिखो, ताकि हम और बेहतर चीज़ों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे और बेहतर आपको बता पाएँगे। मजा आ रहा है भाई? चलो आगे बढ़ते हैं। कुल मिला के मुझे एक बात समझ में आ गई कि सर आपने कहा कि किसी भी सीरीज को जोड़ना है ना तो उस सीरीज का बीच का पद उठा लो, मिडिल टर्म, बीचों बीच वाला नंबर उठा लो। क्यों? क्योंकि जो मिडिल टर्म है वही मन की आँखों से दिखने वाला नंबर है और जो मन की आँखों से दिख रहा है वही सब है। बात समझ में आ रही है? मिडिल टर्म मन की आँखों से दिखेगा और जो मन की आँखों से दिखेगा वो सब होगा। मतलब ये भी थ्री है, ये भी थ्री और ये भी थ्री, तो थ्री कितनी बार है? पाँच बार है, तो तीना पंजे पंद्रह। अब आप समझते हैं, एक सवाल और ले लेते छोटा सा। सपोज मान लो, मान लीजिए कि मैंने यहाँ एक सवाल और ले लिया भाई, ठीक है, एक और ले लेते हैं अपन छोटा सा समझने के लिए। चलो अगर मैं बोलूँ एक धन दो धन तीन धन ऐसे ग्यारह तक, तो सोचो ग्यारह तक की संख्या अगर है, ग्यारह तक की है, तो एक से पाँच इधर और पाँच इधर, तो बीच में क्या आ जाएगा? छः। तो बीचों बीचों बीच का नंबर क्या हो गया? छः। मिडिल टर्म क्या हो गया सर? छः। तो छः कितने टर्म है ये? ग्यारह। तो आंसर कितना आएगा? छाछठ। एक से लेके ग्यारह तक की गिनती को जोड़ने पर कितना आएगा? छाछठ। ठीक है। अब कहानी ये समझ में आई कि सर ठीक है, पद अगर ग्यारह थे तो हमें छः दिख गया, पर अगर मिडिल टर्म नहीं दिखे तो, मन की आँखों से नहीं दिखे तो क्या करें? मन की आँखों से दिख गया तो तो बढ़िया है, पर मन की आँखों से नहीं दिखे तो क्या करें? तो सर जो नंबर हमें मन की आँखों से दिखता है ना वो मिडिल टर्म होता है, और मिडिल टर्म को हम ऐसे भी निकाल सकते हैं। मान लो आपको ये मिडिल टर्म नहीं दिख रहा है, मान लो आपको नहीं दिख रहा, आपको केवल क्या पता है कि एक से लेके ग्यारह तक की गिनती है और आपको पता करना है कि इसके बीचों बीच वाला मिडिल का टर्म क्या होगा।
क्योंकि अगर मिडिल टर्म पता चल गया तो मिडिल टर्म को गुणा करेंगे हम नंबर ऑफ़ डेटा से, कितने पद हैं तो आंसर हमें योग मिल जाएगा। तो मिडिल टर्म निकालने का एक और तरीका है, पहले वाले पद को उठा लो फ़र्स्ट, लास्ट वाले को उठा लो लास्ट, और उसको कर लो आधा। किसी भी कंटिन्यू सीरीज़ में आप पहले पद को और लास्ट पद को ऐड करोगे, आप आप पहले को और लास्ट को जोड़ते हो तो आपको जो आंसर मिलेगा वो मिडिल टर्म मिलेगा, नहीं डिवाइड बाय टू करोगे तब मिलेगा। तो किसी भी कंटिन्यू सीरीज़ में first plus last, first plus last divide by क्या कर दोगे टू, तो आप बीच में आ जाओगे। तो देखो एक और ग्यारह, बारह, बारह को आधा करोगे तो छह, तो यही आपका हो गया मिडिल टर्म, बरोबर है सर। तो सम निकालने का जो फार्मूला था वो क्या था सर, मन की आँखों से देखा गया नंबर मिडिल टर्म, और जो मन की आँखों से दिख रहा है वही सब लिखा है, मतलब नंबर ऑफ़ डेटा। पर अगर तुम्हें मन की आँखों से नंबर नहीं दिखे तो क्या करोगे, मन की आँखों से नंबर नहीं दिख रहा है तो हम फ़र्स्ट वाले को उठाएँगे, लास्ट वाले को उठाएँगे और दोनों को जोड़ के आधा कर लेंगे। तो मन की आँखों से नहीं दिख रहा होगा तो मन की आँखों से दिखने वाला पता चल जाएगा। तो मन की आँखों से हमें जो नहीं दिख रहा है वो हम क्या करेंगे, first plus last divide by two multiply number of data. तो ये भी एक आपका फार्मूला बन गया। हालाँकि ये फार्मूला हम यूज नहीं करेंगे, मैं तो ये दिखा रहा हूँ फार्मूला बनता कैसा है। अगर फार्मूला बनता कैसा है पता चल गया तो सवाल में कुछ रहे नहीं, आप सवाल को इजीली क्रैक कर जाएँगे। तो अब मेरी कहानी हो चुकी है भाई खत्म। अब आ जाओ, रामानुजन ने क्या किया, कैसे जोड़ा था रामानुजन ने, वापस आ जाए वहीं पर कहानी पर, भूल तो नहीं गए। रामानुजन के टीचर ने रामानुजन को एक से लेके 101 तक की गिनती जोड़ने के लिए दी। तो आप क्या करेंगे सर, सम क्या होता है, मन की आँखों से देखा गया नंबर। मन की आँखों से तुम्हें क्या दिख रहा है सर, बताएँ जरा, क्या दिख रहा है मन की आँखों से आपको? तो सर मन की आँखों से हमें दिख ही नहीं रहा है कि 101 और 1 के बीचों बीच वाला नंबर, बीचों बीच वाला क्या होगा। तो इसको निकालने का तरीका क्या है, first plus last divide by two. तो 101 और 1, 102 बटे दो, 102 बटे दो मतलब इक्यावन। तो यही आपका क्या आ गया मिडिल टर्म इक्यावन। और ये कितनी बार, जो मन की आँखों से दिख रहा है वो मिडिल टर्म होता है, जो मिडिल टर्म होता है वही मन की आँखों से दिखने वाला नंबर होता है। तो मन की आँखों से हमें इक्यावन दिख रहा है और यही सब लिखा है, मतलब मान लो कि इक्यावन है, इक्यावन है, इक्यावन है, कितनी बार है, 101 बार, तो आप 101 लिख दोगे। Middle term multiply number of data, middle अगर नहीं दिख रहा है तो first plus last divide by two multiply number of data, इसी को अपन बोलते हैं सर सम। तो middle term multiply number of terms. अब आप सोचो कि इक्यावन का पहाड़ा बोलना है 101 बार, क्या तुम्हें प्यारे इक्यावन का पहाड़ा सौ बार आता है? इक्यावन गुणा सौ, इक्यावन सौ। अगर मैं इक्यावन का पहाड़ा सौ बार बोलूं तो इक्यावन सौ आएगा, पर मुझे इक्यावन का पहाड़ा सौ बार नहीं, एक सौ एक बार बोलना है, मतलब एक इक्यावन और आएगा, तो इक्यावन सौ सौ बार बोलने पर एक और इक्यावन, तो आंसर आएगा इक्यावन सौ इक्यावन। आपको कोने में जाके गुणा नहीं करना है, ठीक है, डायरेक्टली आप ओनली समझ सकते हो। इक्यावन का पहाड़ा सौ बार बोलने पर इक्यावन सौ आता है, तो इक्यावन का पहाड़ा एक सौ एक बार बोलने पर इक्यावन सौ इक्यावन आएगा, एक सौ दो बार बोलने पर एक इक्यावन और जुड़ जाएगा। बात समझ में आ रही है? एक सौ तीन बार बोलने पर एक इक्यावन और जुड़ जाएगा। तो ये आपकी कहानी, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। अब भाई इतना नहीं है, हमने बहुत कुछ पढ़ लिया। अब देखो कितने सवाल आप कर सकते हो, ये तो गिनती थी। अगर मान लो इस गिनती के अलावा मैं कुछ सवाल और दे दूं, ठीक है, हम्म, अगर मैं बोल दूं एक से बीस तक की संख्याओं का योग क्या होगा, तो आप क्या करोगे? सर सम कैसे निकलता है, बीच वाला दिख रहा है क्या? नहीं, तो first plus last divide by two multiply number of data कितने हैं, बीस, तो ये कट जाएगा दस बार, ये हो गया आपका इक्कीस गुणा दस, तो आंसर आ गया दो सौ दस। एक से लेके बीस तक की संख्याओं को जोड़ने पर कितना आएगा, दो सौ दस आएगा। कितना आएगा सर, दो सौ दस आएगा। ऐसे ही ऐसे ही ये तो प्राकृत संख्याएं थी। अगर मान लीजिए मैं प्राकृत संख्याओं को ना जोड़ूं, ठीक है, अगर अपन क्या करें, विषम प्राकृत संख्याएं लें। विषम मतलब अगर मैं सवाल में ले लूं एक धन, तीन धन, पांच धन, सात धन, ऐसे कहां तक, निन्यानवे तक, इनको जोड़ना हो तो क्या करोगे सर? वही कहानी। सर कैसे निकालते हैं सम? मिडिल टर्म। क्या तुम्हें मिडिल दिख रहा है? मन की आंखों से कोई नंबर दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। जब मन की आंखों से नहीं दिखे तो क्या करोगे? First plus last divide by two, तो यही होगा मन की आंखों से देखा गया नंबर। और जो मन की आंखों से दिख रहा है, मान लो वही सब लिखा हुआ है, मतलब यही डेटा इतनी बार लिखा है। बोलो कितने नंबर हैं? वन टू थ्री। एक से लेके सौ तक की गिनती में सौ नंबर होते हैं। एक से लेके सौ तक की गिनती में कितने नंबर होते हैं? सौ। पर यहाँ पर पूरे नंबर नहीं है, एक एक नंबर गायब भी है, दो नहीं है, चार नहीं है, छह नहीं है। इसका मतलब एक से सौ तक में सौ नंबर होते हैं, बट आधे गायब हैं, तो आधे हैं। सौ तक के नंबर में सौ होते हैं, पचास गायब है तो पचास हैं, तो पदों की संख्या कितनी हो गई? पचास। बस कहानी खत्म। निन्यानवे एक सौ, सौ बटा दो, सौ बटा दो कितना होता है? पचास। पचास गुणा पचास, बोलो पचास तोला माई पच्चीस सौ, हाँ या ना? तो इसका योग आपका हो जाएगा कितना? पच्चीस सौ। एक से लेके निन्यानवे तक की गिनती को जोड़ने पर आंसर मिलेगा आपको पच्चीस सौ। अच्छा, ऐसे ही अगर अपन सम संख्याओं को जोड़े तो है ना। मैं जोड़ू किसको सर? दो धन चार धन छः धन कहाँ तक? सौ तक। फिर से वही कहानी आ गई कि अगर आपको सम निकालना है तो प्यारे बच्चे एक से लेके सौ तक की गिनती में, एक से लेके सौ तक की गिनती में सौ नंबर होते हैं। कितने नंबर होते हैं? सौ। पर यहाँ पर एक एक गायब भी तो है, पहला गायब है, तीसरा गायब है, पांचवा, आधे गायब तो आधे हैं। सौ तक की गिनती में सौ नंबर होते हैं, पचास गायब हैं, पचास हैं। तो सबसे पहले मिडिल टर्म, मिडिल टर्म नहीं है तो क्या करोगे? First plus last divide by two. मन की आंखों से देखा गया number multiply number of data. कितने हैं डेटा? पचास है सर। गिनती भले ही सौ तक है पर आधे गायब है तो पचास ही बचे। तो एक सौ दो बटा दो, एक सौ दो बटे दो कितना हो जाएगा? इक्यावन, इक्यावन गुणा पचास। अब आप सोचो पचास का पहाड़ा पचास बार बोलने पर पच्चीस सौ आता है, एक बार और पचास बोल दोगे तो पच्चीस सौ पचास आ जाएगा। कितना आ जाएगा? पच्चीस सौ पचास। यही आपका आंसर, बरोबर है। देखिए बेटा हमने केवल और केवल पढ़ा कितना है अभी, केवल कितना पढ़ा है? चार परिभाषाएं पढ़ी है और चार परिभाषाओं पर बेस्ड ये सारे क्वेश्चन हमारे हम टच कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये हो गया। ऐसे ही आप तीन से विभाज्य संख्याएं निकालना चाहो तो वो भी निकाल सकते हो, तीन धन छः धन आठ, ऐसे भी कर सकते हो। चलिए ये एक सवाल है जो एग्जाम में आ चुका है, जो मैंने लिया है। ये कह रहा है कि यदि सात क्रमिक सम पूर्णांकों का योग, देखो अभी तक अभी तक हमने योग निकाला पर इस बार योग दिया है, इस बार क्या दिया है? योग दिया है। तो आप खुद सोचो योग क्या होता था? योग होता था middle term multiply number of data. इसने बोला सात पद है, है ना, और योग कितना है? 140 है। तो अगर आप इससे भाग दे दोगे सात से तो मिडिल टर्म मिल जाएगा। कहने का मतलब ये होता है कि क्रमिक नंबर है, इनमें एक पैटर्न फॉलो हो रहा है। सात नंबर है टोटल, कितने? सात, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, और इन सब का योग जो है वो कितना? 140 है। अगर मैं इसको 140 को सात से डिवाइड कर दूं तो हमें क्या मिलेगा? मिडिल टर्म मिलेगा। देखो मैं एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, ध्यान समझना। क्या हमने ये चीज समझ ली है कि सम इक्वल टू क्या होता है? सर मिडिल टर्म, मन की आंखों से देखा गया नंबर बीच में होता है, मल्टीप्लाई नंबर ऑफ टर्म्स। अगर मुझे मिडिल टर्म निकालना हो, टर्म निकालना हो, तो मैं क्या करूंगा? सम को डिवाइड कर दूंगा किससे? नंबर ऑफ डेटा से। तो अगर आपको ये समझना है कि टोटल सात संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो हम इस बीच वाले पद को निकाल सकते हैं। इसको कैसे निकाल सकते हैं? सर मिडिल टर्म निकालना है तो सम जो भी योग है उसमें कितने पदों का योग है उससे डिवाइड कर दो। तो योग कितना है? एक सौ चालीस, सात से डिवाइड करेंगे तो आंसर कितना आएगा? बीस। कहने का मतलब ये है कि सर जिस सीरीज को हमने जोड़ा है, सम पूर्णांकों को जोड़ा है, उसका बीचों बीच वाला नंबर क्या होगा? बीस होगा। अगर यहाँ बीस है तो इसके इधर उन्नीस नहीं होगा भाई, सम, विषम नहीं, सम कौन सा आएगा? जो दो का पहाड़ा हो, तो इसके पहले दो का पहाड़ा कौन सा आएगा? अठारह, फिर सोलह, फिर चौदह, ऐसे इधर क्या आ जाएगा? बाईस, चौबीस और छब्बीस। हमसे क्या पूछा था? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा समपूर्णांक छब्बीस होगा और यही आपका आंसर। ठीक है, तो मिडिल टर्म निकालना है तो क्या करोगे? जो पदों का योग है उसको कितने डेटा का योग है उससे डिवाइड कर दो। बात समझ में आ रही है? अगला सवाल देखो, आपको और चीजें क्लियर होगी। यहाँ पर सात विषम बोला है, मतलब इससे पहले वाले सवाल में जो था वो क्या था? सम संख्याएं थी। क्या थी? सम। चौदह, फिर सम सोलह, फिर दो जोड़ेंगे तो अट्ठारह, ये सम संख्या है। कौन सी है? सम। पर आप अभी जो सवाल है उसमें क्या बोल रहा है? विषम बोल रहा है, विषम। और कितनी संख्या है फिर से? सात। तो सात विषम संख्या है, तो आप खुद सोचो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये मिडिल टर्म होता है। क्या होता है? मिडिल टर्म। और इसको निकालने का जो तरीका होता है वो क्या होता है? सम। योग कितना? एक सौ सैंतीस, और नंबर ऑफ डेटा कितने हैं? सात। जब सात से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा जरा देखो जरा, सात एकम सात, बचे कितनी? छः, सात नाम तिरसठ, उन्नीस आएगा सर। तो इसको बीचों बीच वाला नंबर हो गया उन्नीस, तो इधर क्या हो जाएगा? विषम, बीस नहीं आएगा, सीधा इक्कीस, इक्कीस, फिर तेईस, फिर पच्चीस। ऐसे ही अगर उधर जाओगे तो उन्नीस में से दो कम हुआ तो सत्रह होगा, पंद्रह होगा और तेरह होगा। क्या पूछा है हमसे? न्यूनतम विषम पूर्ण, सबसे छोटी, तो सबसे छोटी हमारी ये हो गई आंसर। सबसे छोटी पूछा था ना, सबसे छोटी, ठीक है। चलिए बढ़े आगे, क्लियर हो गई चीजें, आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही और भी बहुत सारे सवाल आप कर सकते हैं, बट अब हम बहुत सारी प्रैक्टिस और करते रहेंगे। आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाने वाले हैं हम। टेस्ट सीरीज कैसे अवेलेबल होगी? तो वो आपको अवेलेबल होगी उड़ान डिजिटल ऐप आप डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से उड़ान डिजिटल ऐप डाउनलोड करेंगे और वहाँ पर आपको अवेलेबल होगी टेस्ट सीरीज। आज के टॉपिक के जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस वहाँ पर होंगे। आप वो सारे क्वेश्चन पढ़ोगे, आप समझोगे, हल करोगे, आंसर लगाओगे तो आपको ये पता चलेगा कि कैसे हम जल्दी से जल्दी चीज़ों को क्रिएट कर सकते हैं और आपका लेवल थोड़ा सा इंप्रूव होगा। ठीक है, चलिए तो अब कहानी को बढ़ाते हैं आगे। हमने तीन चीज़ें अभी तक सीखी, प्राकृत संख्या क्या होती है, पूर्ण संख्या क्या होती है और पूर्णांक क्या होता है, और उस पर बेस्ड सारे के सारे सवाल हमने देखे। अब हम देखते हैं आगे, ठीक है। तो आगे हमारे पास जो डेफिनेशन है वो है अभाज्य संख्याएं क्या होती है। चलिए, तो हमने ये समझा प्राकृत संख्याएं क्या होती है, एक से लेके काउंटिंग नंबर जो होते हैं वो, अगर जीरो को भी इंक्लूड कर दें तो पूर्णांक होते हैं, और अगर हम माइनस वाले भी इंक्लूड कर लें तो वो कहलाती हैं पूर्णांक। ठीक है, पूर्ण संख्याएं और पूर्णांक में फर्क है। जीरो से लेके पूर्ण अंक होते हैं, सॉरी पूर्ण संख्याएं होती है, और अगर माइनस प्लस वाली को ले लें तो पूर्णांक होते हैं, दोनों में फर्क है। पूर्ण संख्या अलग है और पूर्णांक अलग है। ठीक है, अभी हम समझते हैं अभाज्य संख्याएँ क्या होती है। सम विषम भी हमने समझ लिया है। अभाज्य क्या होती है? तो मैं यहाँ पर कुछ थोड़ी आपको गिनती लिखना चाहूँगा। एक से लेके हमने लिखी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ऐसे ही आगे भी हो सकता है, ठीक है। चलिए तो आगे समझते हैं। चलिए तो मैंने ये देखा कि इस एक को थोड़ी देर के लिए आप छोड़ दो, थोड़ी देर के लिए मैं बताता हूँ उसकी कहानी क्या है और बाकी चीज़ों को अपन डिस्कस करते हैं। दो में किसका किसका भाग जाता है? सर दो में एक का पूरा पूरा भाग जाता है और दो का भी जाता है। तीन में एक का भाग जाता है और तीन का जाता है। चार जो है उसमें एक का भाग भी जाता है, दो का भी जाता है और चार का भी जाता है। इसमें इन तीनों का भाग पूरा पूरा जाता है। एक के पहाड़े में भी आएगा, दो के पहाड़ी में भी आएगा और चार के पहाड़े में भी। पाँच एक ऐसा नंबर है जो एक के पहाड़ी में आता है और पाँच के पहाड़ी में आता है, बस। छः एक ऐसा नंबर है जो एक के पहाड़े में भी आएगा, दो के पहाड़े में भी आएगा, तीन के पहाड़े में भी आएगा और छः के पहाड़े में भी आएगा, ठीक है। ऐसे ही सात बोलो, एक के पहाड़ी में आएगा और दो के पहाड़े में आएगा, अरे रे रे सात के पहाड़े में आएगा। आठ एक के पहाड़े में आएगा, दो के पहाड़े में आएगा, चार के पहाड़े में आएगा और आठ के पहाड़े में आएगा। बोलो हाँ या ना। नौ एक के पहाड़े में आएगा, तीन के पहाड़े में भी आएगा और नौ के पहाड़े में भी आएगा। दस एक के पहाड़े में आएगा, दो के पहाड़े में आएगा, पाँच के पहाड़े में आएगा और दस के पहाड़े में आएगा। क्यों लिख रहे हैं हम ऐसा भाई, क्यों लिख रहे हैं? हम ये समझना चाहते हैं कि इनमें कुछ फर्क आ रहा है क्या, चीज़ों में कुछ फर्क है क्या? तो फर्क दिखा सर, जिनके मैंने फैक्टर गुणनखंड जिनके टुकड़े नीचे लिखे हैं ना, वो केवल दो ही टुकड़े हैं। एक ऊपर लिख दिया, नाइन वाला ऊपर आना था ये, ठीक है। इसके आएंगे एक, तीन और नौ, ठीक है। इसके टुकड़े भी ऊपर हैं भाई। तो ये वो नंबर हैं, ये वो नंबर हैं जिनके केवल, जिनके केवल दो टुकड़े होते हैं। तीन के दो ही टुकड़े हो रहे हैं, पाँच के दो ही टुकड़े हो रहे हैं, सात के दो ही टुकड़े हो रहे हैं और बस, ठीक है। तीन पाँच सात के दो ही टुकड़े हो रहे हैं, आठ के चार टुकड़े हैं, नौ के भी तीन टुकड़े हैं, दस के भी तीन और आगे भी होंगे। तो आपको ये समझना है कि ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिनमें केवल एक का भाग जाए और खुद का भाग जाए, ऐसी संख्याएं जिनमें केवल एक का भाग जाए और खुद का, उन्हें हम बोलते हैं अभाज्य संख्याएं। अंग्रेजी में इसको कहते हैं सर प्राइम नंबर। क्या बोलते हैं? प्राइम नंबर। तो अगर हम परिभाषा लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं। और इस परिभाषा से रिलेटेड एक सवाल PATWARI 2017 में आया है और वो सवाल हर साल रिपीट हो रहा है, हर एग्जाम में, किसी भी एग्जाम में आ जाता है, तो आपको यहाँ फोकस करना चाहिए, ठीक है। ऐसी संख्याएं जिसमें केवल, जिसमें केवल एक का व खुद का भाग जाए, खुद का भाग जाए, ऐसी संख्याएं जिसमें केवल एक का और खुद का भाग जाए, इसके अलावा किसी का भाग नहीं जाना चाहिए, ठीक है। केवल लिखा है ना, केवल, केवल एक का और खुद का, इसके अलावा किसी का नहीं जाना चाहिए, उनको हम बोलते हैं अभाज्य संख्याएं। जैसे कि ये जो सर्कल में, जो गोले में लिखी है, वो सारी की सारी संख्या क्या है, अभाज्य है। इस गोले में जो लिखी है वो सारी की सारी संख्याएं अभाज्य हैं। देखो वहां पर गोले लगे हैं, गोलों में लिखी संख्या अभाज्य क्यों है? क्योंकि सर उसके दो ही गुणनखंड है। अब यहां से आपको थोड़ा सा मेरी बातों पे ध्यान देना है, लिखे हुए पर कम। सर पल्ले पड़ गया, क्या पल्ले पड़ा? ऐसी संख्याएं जिनके केवल दो ही टुकड़े हों, कितने टुकड़े हों? दो। ऐसी संख्याएं जिसके केवल दो ही गुणनखंड हो, उनको हम कहते हैं अभाज्य। ना दो से कम होना चाहिए, ना दो से ज्यादा, केवल और केवल, सिर्फ और सिर्फ दो ही गुणनखंड होने चाहिए। और वो दो गुणनखंड कौन से हो? एक तो एक और एक वो खुद, दो गुणनखंड बस, इससे ज्यादा भी नहीं होना, इससे कम भी नहीं होना। तो बात क्लियर हो गई सर। अभाज्य संख्याएं कौन सी होती है? ऐसी संख्याएं, ऐसे नंबर जिनके केवल दो ही टुकड़े होते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो, ना दो से कम ना दो से ज्यादा। तो सवाल क्या उठा कि सर ठीक है, जिनके दो गुणनखंड होंगे वो अभाज्य, पर सर जिनके दो से ज्यादा होंगे वो क्या? तो वही होगी अभाज्य। जिनके दो गुणनखंड होंगे वो अभाज्य, वो किसी और से भाजित होती ही नहीं है, इसलिए अभाज्य। और जिनके दो से ज्यादा गुणनखंड है वो किसी भी संख्या से विभाजित हो रही है, वो होती है भाज्य। तो जिनको हमने नंबर ट्रायंगल में लिखा है, ट्रायंगल बना देते हैं हम, ये ट्रायंगल वाले जो नंबर हैं ये वाले, है ना, ये जो है, ये संख्याएं जो है, ये कौन सी संख्या है? ये है सर अभाज्य संख्या है। कौन सी संख्या है? भाज्य संख्या है, ठीक है, भाज्य। चलो ये भी भाज्य है छः, क्योंकि छः में बहुत सारे फैक्टर हो रहे हैं। आठ भी भाज्य है, है ना, और कौन सी भाज्य है? नौ भी भाज्य है, और कौन सी है सर? दस भी है, ऐसे आगे भी होगी। तो आपको चीज़ें समझ आ गई होगी मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। चलो तो ये ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, ये एक ट्रायंगल है, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो ट्रायंगल में लिखा है वो कौन सी है? वो भाज्य संख्या है, उनमें और भी भाग जाता है। अब कहानी बची किसकी मालूम है? एक रह गया जो कि बॉक्स में लिखा है, है ना। अब बॉक्स वाले की कहानी को समझना क्या है?
एक, दुनिया में एकमात्र एक ऐसा नंबर है जिसमें केवल एक का ही भाग जाता है और किसी का नहीं जाता है। दुनिया में एकमात्र एक ऐसा नंबर है जिसमें केवल एक का ही भाग जाता है, जिसका केवल एक ही टुकड़ा होता है, एक केवल एक से ही डिवाइड होता है और किसी से नहीं होता है। तो यहाँ पर तीन गाँव हैं, एक गाँव है अभाज्य संख्याओं का, दूसरा गाँव है भाज्य संख्याओं का और तीसरा है जिसका कोई गाँव ही नहीं है। तो अभाज्य ने क्या बोला? अभाज्य ने कहा कि जिसके दो टुकड़े हों, जिसके दो ही गुणनखंड हो, वो आ जाओ मेरे गाँव में। तो जिनके दो टुकड़े थे वो सारे के सारे कहाँ गए? उस गाँव में। मतलब वो सारे अभाज्य संख्याओं से बिलोंग करते हैं, अभाज्य संख्याएँ हैं। फिर एक दूसरा गाँव बनाया किन्ने? सर जिनके दो से ज्यादा गुणनखंड हो रहे हैं, दो से ज्यादा टुकड़े हो रहे हैं, उनका गाँव अलग उन्होंने बना लिया कि सर चलो अपन अपन अलग गाँव बनाते हैं। तो वो भाज्य संख्याएँ जिनके दो से ज्यादा हैं, दो से ज्यादा मतलब दो से ज्यादा टुकड़े हैं, मतलब तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, हजार भी हो सकते हैं। ऐसी संख्याएँ जिनके दो से ज्यादा टुकड़े हो गए हैं वो भाज्य हो गई। पर एक बेचारा क्या सोच रहा है, इसने कहा कि दो टुकड़े वाले इधर आ जाओ, इसने कहा दो से ज्यादा वाले इधर आ जाओ, तो एक बेचारा सोचते ही रह गया कि मैं किधर जाऊँ। तो उसने अपना खुद का अलग ही नाम रख लिया, उसका नाम था यवज संख्या। उसने कहा मैं अकेला ही हूँ और मेरा नाम है यवज संख्या। ठीक है, क्या नाम है? यवज संख्या। और ये जो संख्या है ये ना भाज्य का गाँव का है, ना तो ये भाज्य है, क्योंकि ना तो इसके दो टुकड़े हैं, ना तो इसके दो से ज्यादा टुकड़े हैं, ना अभाज्य है, ना तो ये भाज्य है ना ही अभाज्य है। तो PATWARI 2017 में यही पूछा गया था, एक इनमें से क्या है, चार उत्तर लिखे थे। एक इनमें से क्या है, चार उत्तर लिखे थे, भाज्य है, अभाज्य है, ना तो भाज्य ना तो अभाज्य, और चौथा ऑप्शन था इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर था ना ही ये भाज्य है ना ही अभाज्य। चौथा उत्तर है इनमें से कोई नहीं, पर इनमें से कोई नहीं नहीं लगाना है आपको। क्यों? क्योंकि तीसरा ऑप्शन है, तीसरा तीनों चारों ऑप्शन में से तीसरा ऑप्शन सही है। अगर तीनों ऑप्शन गलत होते तो हम बोलते इनमें से कोई नहीं, पर तीनों में से दो ऑप्शन गलत है, तीसरा सही है। क्या? ना तो ये भाज्य है ना ही अभाज्य। तो एक क्या होता है? एक ना तो भाज्य होता ना ही अभाज्य होता। क्यों? क्योंकि भाज्य संख्याओं के दो से ज्यादा टुकड़े होते हैं, अभाज्य संख्याओं के दो ही टुकड़े होते हैं। तो एक के पास ना तो दो टुकड़े हैं ना दो से ज्यादा है, वो बेचारा अकेला ही है, तो उसका नाम है यवज संख्या। और यवज संख्या जो है वो ना तो भाज्य होती है ना ही अभाज्य होती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए है, आपको इसको ध्यान रखना है।
बरोबर है भाई? चलो तो अब आपको यहाँ से तीन चीजें क्लियर हो गई, अभाज्य क्या होती है और भाज्य क्या होती है, ठीक है। अभाज्य मैंने पढ़ा दिया तो मुझे उम्मीद है कि भाज्य पढ़ाने की जरूरत नहीं है। ऐसी संख्याएं जिनके दो से ज्यादा टुकड़े होते हो तो मैं लिख देता हूं। सबसे पहली संख्या हो गई चार, देखो सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या हो गई? चार। एक ना तो भाज्य ना ही अभाज्य, दो अभाज्य, तीन भी अभाज्य। अरे रे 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 रे, इस पे गोला क्यों लगा दिया भाई, ये ट्रायंगल में नहीं आएगा ना, ये तो सर्कल वाली संख्या थी, क्षमा करना भैया, ये सर्कल वाली है, ठीक है। चलिए दो क्या है? दो है अभाज्य, उसके दो ही टुकड़े हो रहे हैं, दो ही टुकड़े हो रहे हैं ना सर, दो क्या है? अभाज्य। तो आपसे अगर ये पूछा जाए ना कि सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी अभाज्य, तो दो होगी, एक नहीं होगी। सबसे छोटी अभाज्य, एक अभाज्य होती ही नहीं है, ना ही भाज्य होती है, तो सबसे छोटी अभाज्य कौन सी हुई? दो। पर पूछे सबसे छोटी विषम अभाज्य, तीन, क्योंकि ये सम है। और एक बात मात्र याद रखने वाली बात यह है कि एकमात्र वो संख्या दो है जो सम भी है और अभाज्य भी है, उसके बाद जितनी भी अभाज्य है वो सब विषम होगी। तो एकमात्र संख्या है दो जो कि क्या है, जो कि अभाज्य भी है और सम भी है। तो ये एकमात्र संख्या है जिसको आपको ध्यान रखना है। ये एकमात्र संख्या है जो अभाज्य भी है और सम भी है। ये अभाज्य भी है और सम संख्या भी है, ठीक है। विषम तो बहुत सारी है, ये भी विषम है, ये भी विषम है, ठीक है, ये भी विषम है, कहाँ गई सात, विषम तो है पर सम एक ही संख्या है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर मैं लिख दूं सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी होगी? चार। भाज्य मतलब जिसके दो से ज्यादा टुकड़े होते हो, चार, उसके बाद छह, उसके बाद आठ, उसके बाद नौ, उसके बाद दस, उसके बाद बारह, ऐसे तेरह नहीं होगा, चौदह, पंद्रह। ये वो संख्या है जिनके दो से ज्यादा टुकड़े होते हैं, मतलब जिनमें एक का भाग तो जाता ही है, खुद का भाग भी जाता है, पर इनके अलावा भी कुछ है, कोई है जो इनको डिवाइड कर सकता है, इसलिए भाज्य है। अगर एक और खुद के अलावा डिवाइड नहीं कर पाए तो वो अभाज्य होती है। और ये वो है जिनमें एक का भाग तो जाता ही है, खुद का भी जाता है, पर इनके अलावा भी भाग जाता है, इसलिए ये भाज्य है। क्लियर बात है यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला आपके पास ये है, एग्जाम में पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है एग्जाम में? ये पूछा जाता है कि एक से पच्चीस तक कितनी अभाज्य संख्या होती है, तो आप गिनोगे तो आपको मिलेगी नौ। कौन कौन सी अभाज्य? सबसे पहली अभाज्य दो, फिर तीन, फिर पांच। तो आप लिख लो अभाज्य संख्या कितनी होती है, एक बार गिन लेना, दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह तेरह के बाद आगे सत्रह, उन्नीस, तेईस, कितनी हो गई सर? तीन तीन, छः और तीन, नौ। तो एक से लेके पच्चीस तक में, एक से लेके पच्चीस तक में नौ अभाज्य संख्या होती है। कितनी होती है? नौ। ऐसे ही एक से लेके तीस तक में अभाज्य संख्याओं की संख्या दस होती है, एक से लेके पचास तक में पंद्रह होती है, एक से लेके पचहत्तर तक में इक्कीस संख्याएँ होती है और एक से सौ तक के पचास होती है, सॉरी पच्चीस होती है। तो एक से लेके सौ तक, एक से लेकर सौ तक की गिनती में पच्चीस अभाज्य संख्याएँ होती हैं। क्लियर बात यहाँ तक? अब अगर सर नौ अभाज्य हैं तो बाकी बची कितनी? बाकी बची कितनी सर? सोलह। तो क्या वो भाज्य होगी? नहीं। सर बाकी सोलह में एक भी तो है और एक तो ना तो भाज्य में आएगा ना ही अभाज्य में आएगा। तो आपको क्या करना है, जब भाज्य संख्या निकालनी हो तो 25 में से 9 नहीं घटाना है, 9 तो घटाना है, उसके साथ एक को भी माइनस करना है। तो 25 में से 10 घटाओगे तो यहाँ कितना आएगा? 15। तो भाज्य संख्या कितनी हो गई? 15 हो गई। एक से लेकर 30 तक की गिनती में 10 तो है क्या अभाज्य, तो इसका मतलब 20 क्या होगी भाज्य? नहीं, एक को भी हटाना है। 10 तो हटाओ, एक को भी हटाओ, तो 11 हटाएँगे तो आपके पास आएगा 19। ऐसे ही 50 में से 15 तो घटाओ, पर एक भी घटाओ मतलब 16 घटाओ, कितना घटाओ? 16। तो 16 माइनस करोगे तो कितना आएगा आपके पास? 34। ऐसे ही 21 घटाओगे 75 में से, 21 नहीं 22 घटाओ, कितना घटाओगे? 22, तो आपके आंसर आएगा तिरपन। कितना आ जाएगा? तिरपन। ठीक है, ऐसे ही 100 में से 25 नहीं 26 घटाओ, आंसर आएगा 74। तो ये आपके आंसर हो गए। एक से लेकर 100 तक में अभाज्य कितनी होती है और भाज्य कितनी होती है, आपको ये एक बार याद रख लेना है, ये ऑटोमेटिकली आप माइनस करके निकाल सकते हो। ठीक है यहाँ तक। तो अगर आपको ये चीज़ समझ आई हो तो मैं एक सवाल लेता हूँ। अगर मैं आपसे पूछ लूँ, अगर मैं आपसे पूछ लूँ बेटा कि बताइए 50 से 100 तक में कितनी अभाज्य संख्या है, तो क्या आंसर दोगे? 50 से 100 तक में कितनी अभाज्य संख्या है? तो बोलोगे सर ये तो चीटिंग है, आपने बोला एक से 25, एक से 30, एक से 50 और वहां पूछ रहे हो 50 से 100। तो आपको समझना क्या है, आपको समझना क्या है, आपको एक से 50 तक पता है 15 है और एक से 100 तक में 25 है। तो समझने वाली बात क्या है वो देखिएगा आप।
समझने वाली बात यह है कि अगर मैं एक से लेके पचास तक देखूँ, एक से लेके पचास तक, तो कितनी अभाज्य संख्या है? पंद्रह है, है ना पंद्रह। देखो जरा, एक से लेके पचास तक में संख्या कितनी अभाज्य? पंद्रह है। एक से पचास तक में कितनी अभाज्य संख्या है? पंद्रह। और अगर मैं एक से लेके सौ तक देखूँ, अगर एक से लेके कहाँ तक देखूँ? सौ तक, तो इसमें कितनी अभाज्य संख्या है? इसमें कितनी है? पच्चीस। कितनी संख्या है? पच्चीस। तो आप खुद सोचो, आप खुद सोचो कि इतने में पच्चीस संख्या है और इतने में पंद्रह है, तो बचे हुए में कितनी होगी? अरे दस। तो यही आपका आंसर हो गया। कितनी होगी? दस। रिपीट करें क्या इसको एक बार? चलो फिर से रिपीट करते हैं। हमें याद है, ये डेटा आपको याद करना पड़ेगा सर, ठीक है। एक बार याद, एक से पचास तक में कितनी? पंद्रह, और एक से सौ तक में कितनी? पच्चीस। नौ, दस, पंद्रह, इक्कीस, पच्चीस। तो एक से लेके अगर हम सौ तक देखें, एक से लेके सौ तक, तो कितनी संख्या है यहाँ पर? पच्चीस। और अगर मैं, अगर मैं एक से लेके कहाँ तक देखूँ, एक से लेके कहाँ तक देखूँ? पचास तक, तो इसमें कितनी संख्या है? पंद्रह। तो तुम खुद बताओ ना, पचास से इधर कितनी हो जाएगी? सर टोटल है पच्चीस संख्या अभाज्य, उसमें से पंद्रह इधर की खत्म कर दो तो बचेगी कितनी यहाँ पर? दस। तो यही आपका आंसर, बरोबर है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? दस। ठीक है, तो थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान समझना है, पढ़ना है और फिर आपको आंसर देना है। क्लियर है बात यहाँ तक? ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट। अब देखते हैं सहअभाज्य क्या होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर संख्याओं का जोड़ा होता है। क्या होता है सर? यहाँ पर संख्याओं का जोड़ा होता है, कोई एक संख्या नहीं होती, यहाँ पर होता है संख्याओं का जोड़ा। आप समझते हैं उसको कैसे? तो सहअभाज्य संख्याओं को बोलते हैं को प्राइम नंबर, इंग्लिश में बोलते हैं इनको को प्राइम, इसको बोलते हैं रिलेटिव प्राइम। क्या बोलते हैं? Relative prime number. और इसको बोलते हैं ट्विंस प्राइम, ट्विंस प्राइम। तो यहाँ पर एक संख्या नहीं होती, यहाँ पर होता है संख्याओं का जोड़ा, पेयर। तो कोई दो ऐसी संख्याएँ जो क्या हो, अभाज्य हो, जैसे दो तीन दोनों के दोनों अभाज्य हैं, तो ये सहअभाज्य हुई, है ना। अगर मैं लिख दूँ सत्रह और उन्नीस, तो ये भी क्या है, सहअभाज्य है। अगर मैं लिख दूँ इकतालीस और तिरतालीस, तो ये भी क्या है, सहअभाज्य। अगर मैं लिख दूँ सात और तिरतालीस, तो ये भी क्या है, सहअभाज्य। अगर मैं लिख दूँ पंद्रह नहीं आ सकता, सत्रह और सेवेंटी नाइन, तो ये भी क्या है, सहअभाज्य। कहने का मतलब ये है कि दो संख्याओं का जो पेयर है, उसमें दोनों की दोनों संख्याएँ अभाज्य होनी चाहिए। दोनों क्या होनी चाहिए? अभाज्य होनी चाहिए। और अब जब दोनों अभाज्य हैं तो उनका एचसीएफ जो आएगा वो क्या आएगा? एक आएगा। तो आपको अभी एचसीएफ हो सकता है समझना है, आप तो ये ध्यान दो कि दो संख्याएँ ऐसी या दो संख्याओं का ऐसा जोड़ा जो दोनों की दोनों संख्या क्या हो? अभाज्य हो। मतलब इसके भी दो ही टुकड़े होते हैं और इसके भी दो ही टुकड़े होते हैं। इसमें भी दो ही ऐसे नंबर दुनिया में है जो इसको डिवाइड कर सकते हैं, एक एक और एक वो खुद। इसके भी दो ही दुनिया में ऐसे नंबर है जो डिवाइड कर सकते हैं, एक तो एक डिवाइड कर सकता है और एक वो खुद। इसके अलावा कोई भी डिवाइड नहीं कर सकता। तो मैं कह रहा हूं कि सहअभाज्य संख्या किनको बोलते हैं? ऐसी दो संख्याओं का जोड़ा जिसमें दोनों संख्याएं क्या हो? अभाज्य हो। अब रिलेटिव प्राइम क्या होता है ये समझना। रिलेटिव प्राइम का नंबर मतलब ये होता है कि यहां पर दोनों संख्या अभाज्य होना जरूरी नहीं है। यहां पर दोनों अभाज्य हो ये जरूरी नहीं है। यहां पर आप भाज्य संख्या को भी ले सकते हैं, ठीक है, ये जरूरी नहीं है। कैसे? जैसे मान लो मैंने ले लिया एक 25 और एक ले लिया आपका 27, तो ये जो जोड़ा कहलाएगा ये अपेक्षित अभाज्य कहलाएगा। तुलनात्मक, एक दूसरे की तुलना में, मतलब दुनिया में कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो इसको भी डिवाइड कर दे और इसको भी कर दे। अगर 5 से ये डिवाइड हो रहा है तो ये डिवाइड नहीं होगा, अगर 9 से ये डिवाइड हो रहा है तो ये डिवाइड नहीं होगा, अगर ये 25 से डिवाइड हो रहा है तो ये डिवाइड नहीं होगा, अगर ये 27 से डिवाइड हो रहा है तो ये डिवाइड नहीं होगा। मतलब दुनिया में एक भी नंबर ऐसा नहीं है जो दोनों को डिवाइड कर दे। क्लियर बात? यहाँ पर दोनों संख्याएं कुछ भी हो सकती है, भाज्य भी हो सकती है और अभाज्य भी हो सकती है। तो आपको बस ये ध्यान देना है। तो ये क्या है? अपेक्षित अभाज्य है। पर अगर मैं लिख दूं 25 और मैंने लिख दिया 40, तो ये अपेक्षित अभाज्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें 5 का भाग जा रहा है और इसमें भी जा रहा है। अपेक्षित अभाज्य होती है कि दुनिया में एक भी ऐसा नंबर ना हो जो दोनों को डिवाइड कर दे। मतलब यहां भी, यहां भी एचसीएफ तो क्या होता है? एक ही होता है। एक के अलावा कोई भी दुनिया में नंबर नहीं जो इनको डिवाइड कर पाए। एक के अलावा दुनिया में एक भी नंबर ऐसा नहीं है जो इसको भी डिवाइड कर दे और इसको भी कर दे, इन दोनों को, ठीक है। ये तो आएगा नहीं इसमें, ठीक है। ये होते हैं नंबर। अब आपको चीजें समझ में आ गई, डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट में लिख दें तो मैं चीजों को समझ पाऊंगा, आप कितनी चीजों को समझ पा रहे हैं। क्लियर बात यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। ट्विंस प्राइम क्या होते हैं सर? यहाँ पर भी आपको दो अभाज्य संख्या लेनी है, बट कंडीशन ये है कि उन दोनों अभाज्य संख्याओं का अंतर जो है वो दो होना चाहिए। क्या होना चाहिए? उन दोनों अभाज्य संख्याओं का जो अंतर है वो दो होना चाहिए। क्या होना चाहिए? दो होना चाहिए। ये लो, ये संख्या भी अभाज्य होनी चाहिए मतलब प्राइम, ये संख्या भी अभाज्य होनी चाहिए मतलब प्राइम, और दोनों का डिफरेंस दो होना चाहिए। तो ऐसी कौन सी संख्या है सर? सर सात और नौ नहीं, ग्यारह और तेरह। देखो इनका अंतर कितना है? दो। तो इनको बोलते हैं ट्विंस प्राइम, जिनके बीच में गैप दो का हो। और बोलो सर उनचालीस, उनचालीस तो नहीं होगा, इकतालीस और तिरतालीस ले सकते हो, है ना। फिर ले सकते हो उनसत्तर नहीं, इकहत्तर और तिहत्तर, ये भी एक नंबर हुआ, ठीक है। उनसाठ, फिफ्टी नाइन और सिक्सटी वन, ये भी एक नंबर हुआ। तो ऐसे दो नंबरों का पेयर, ऐसे दो नंबरों का पेयर, ऐसे दो नंबरों का पेयर जिनके बीच में गैप दो का हो और दोनों के दोनों नंबर अभाज्य हो, प्राइम हो। बात समझ में आ रही है? तीनों डेफिनेशन आपको क्लियर है, थोड़ा सा एक बार और रिवाइज कर ले। यहाँ पर दोनों संख्याएं अभाज्य होनी चाहिए, दोनों की दोनों, कुछ भी हो चलेगा, पर दोनों की दोनों अभाज्य होनी चाहिए। यहाँ पर दोनों का अभाज्य होना जरूरी नहीं है, पर दुनिया में कोई भी ऐसा नंबर ना हो जो इसको भी उड़ा दे और इसको भी उड़ा दे। अगर उड़ा दिया तो वो अपेक्षित अभाज्य नहीं है, पर अगर ऐसा नंबर है ही नहीं जो इसको भी डिवाइड कर दे और इसको भी कर दे तो वो है अपेक्षित अभाज्य। और यहाँ पर दोनों नंबर अभाज्य होते हैं, ये भी प्राइम नंबर है और ये भी प्राइम मतलब अभाज्य, ठीक है, दोनों अभाज्य होना चाहिए, बट कंडीशन क्या है, दोनों के बीच का जो गैप है वो दो आना चाहिए। देखो इनका गैप दो ही आ रहा है, सबका आ रहा है दो। तो कहानी आपको यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। अभाज्य संख्या क्या होती है, भाज्य संख्या क्या होती है, प्राइम नंबर क्या होते हैं, देखो जरा क्लियर यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब ये एक स्पेशल केस है, यहाँ पर एक स्पेशल केस है भैया, इसको देख लीजिए। ये पूर्ण संख्या और वो पूर्ण संख्या में फर्क है। हमने एक पूर्ण संख्या पढ़ी ना शुरू में, जीरो वन टू, जीरो से लेके अनंत तक की संख्याएं पूर्ण संख्याएं कहलाती है। जीरो एक सबसे छोटी पूर्ण संख्या है। तो हिंदी में दो पूर्ण संख्या है, हिंदी में इसका नाम भी पूर्ण संख्या है और उसका भी पूर्ण संख्या है, पर इंग्लिश में वो होल नंबर था और ये परफेक्ट नंबर है। तो क्या होते हैं परफेक्ट नंबर? सर ऐसे नंबर, ऐसे नंबर जिनके टुकड़ों, टुकड़ों मतलब गुणनखंड, जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस वही नंबर आ जाए, जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस वही संख्या या नंबर आ जाए, तो ऐसे नंबर, ऐसे number perfect number, perfect number कहलाते हैं। क्लियर नहीं हुआ है तो अब क्लियर हो जाएगा। जैसे कि, जैसे कि अगर मैं देखूं पांच, पांच के टुकड़े करो, टुकड़े का मतलब होता है कि पांच में किसका किसका भाग जाता है, एक का और पांच का। क्या इनको जोड़ने पर आंसर पांच आएगा? नहीं आएगा। एक बात और ध्यान रखना है, ऐसे नंबर जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस वही नंबर आ जाए, बट जब आप टुकड़ों को जोड़ोगे तो टुकड़ों में खुद संख्या को मत लेना, उसको हटा देना, इसको नहीं लेना, तो इसको जोड़ने पर तो एक ही आ रहा है, तो वापस वो नंबर नहीं आ रहा। पर अगर छह को देखें, एक का भाग जाता है छह में, दो का जाता है, तीन का जाता है और छः का, पर छः को नहीं लेना है आपको, केवल ये वाले टुकड़े लेना है। देखो इनको जोड़ने पर क्या आ रहा है, छः। तो ऐसी संख्याएँ जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर खुद को नहीं लेना है, खुद संख्या को नहीं लेना है, जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस वही संख्या आ जाए, ऐसी संख्याएँ जिनके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस वही संख्या आ जाए तो वो परफेक्ट नंबर कहलाती है। मतलब हमारे पास जो एग्जाम्पल निकल के आया परफेक्ट नंबर का, वो कौन सा आया? छः एक परफेक्ट नंबर है। क्या है? छः एक परफेक्ट नंबर है। ऐसे ही एक और नंबर है अट्ठाईस। अट्ठाईस में किसका भाग जाता है? अट्ठाईस में एक का भाग जाता है, दो का भाग जाता है, चार का भाग जाता है, सात का भाग जाता है और चौदह का भाग जाता है और अट्ठाईस का भी जाता है, बट अट्ठाईस को नहीं लेना है। तो अब अगर आप इनको जोड़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सर फिर से आंसर आ रहा है अट्ठाईस। तो ये भी एक ऐसा नंबर है, ट्वेंटी एट भी एक ऐसा नंबर है जिसके टुकड़ों को जोड़ने पर वापस ट्वेंटी एट ही आता है, इसलिए ये भी क्या होगा, परफेक्ट नंबर। एक बार रिवाइज कर लें चीजों को, समझ लें, दिमाग में रखें। ऐसी संख्याएँ जिनके टुकड़ों को अगर हम जोड़ें तो वापस वही आ जाए, उसको अपन बोलते हैं परफेक्ट नंबर, पूर्ण संख्या हिंदी में। तो थोड़ा सा एग्जाम में ध्यान देना, आपको एग्जाम में ऐसा कुछ पूछ सकता है। जैसे मान लो एक सवाल पूछ लिया, इनमें से कौन सी, इनमें से कौन सा पूर्ण नंबर है, पूर्ण, इनमें से कौन सा, कौन सी पूर्ण संख्या है। तो अब आप लोग सोचने लग गए अगर कि पूर्ण संख्या मतलब क्या होता है, जीरो वन टू, तो आप आंसर गलत कर देंगे। जैसे ऑप्शन दिया है जीरो, बी ऑप्शन है वन, सी ऑप्शन है फाइव और डी ऑप्शन है सिक्स। तो भैया पूर्ण संख्या दो प्रकार की होती है, पर ये पूर्ण किसकी बात कर रहा है? अच्छा पूर्ण तो ये भी है, पूर्ण तो ये भी है, जीरो से लेकर अनंत तक सब पूर्ण होती है, तो क्या सारे उत्तर सही हो गए? नहीं ना साहब। तो इसका मतलब कि ये पूर्ण वो नहीं जो हम समझ रहे हैं, ये पूर्ण कौन सा है? ये पूर्ण है परफेक्ट वाला, इंग्लिश का परफेक्ट वाला। तो परफेक्ट नंबर किसको बोलते हैं सर? ऐसे नंबर जिनके टुकड़े करने पर, टुकड़ों को जोड़ने पर वही आ जाए, ऐसे नंबर जिसके टुकड़े करने पर, टुकड़ों को जोड़ने पर वही नंबर आ जाए, तो वो होते हैं परफेक्ट नंबर। तो ये है, ये है परफेक्ट नंबर। बोलो हाँ या ना? तो आपका सही आंसर हो जाएगा option D, option D is perfect number. ठीक है, अब एक होता है हार्डी रामानुजन नंबर, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए है नहीं, पर फिर भी एक शॉर्ट में आपको मैं बता दूं कि एक दुनिया में ऐसा नंबर भी है, छोटे से छोटा नंबर, जिसके वर्ग करने पर सत्रह सौ उनतीस, जिसको हम दो तरीकों से लिख सकते हैं। पहला, अगर मैं दस की घात तीन और दो की घात तीन लिखूं।
अगर मैं दस की घात तीन और नौ की घात तीन, अगर हम दस की घात तीन करते हैं और नौ की घात तीन करते हैं तो आंसर आता है सत्रह सौ उनतीस। ठीक है, नौ एकम नौ बहत्तर, ठीक है, सत्रह सौ उनतीस। तो दुनिया में ये एकमात्र एक ऐसा नंबर है जिसको मैं दो तरीकों से लिख सकता हूं। एक दस की घात तीन धन नौ की घात तीन और दूसरा बारह की घात तीन धन एक की घात तीन, तो भी आंसर आपको मिलेगा सत्रह सौ उनतीस। मेरी बात को समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये एकमात्र छोटे से छोटा नंबर है, ये एकमात्र ऐसा छोटे से छोटा नंबर है जिसको हम दो प्रकार से नंबरों के क्यूब के योग के रूप में लिख सकते हैं। ये एकमात्र ऐसा नंबर है जिसको अपन दो प्रकार से अलग-अलग नंबरों के क्यूब के योग के रूप में लिख सकते हैं, इसीलिए थोड़ा सा अलग है। और इसका जो नाम है वो है हार्डी रामानुजन नंबर। इसका एक और नाम है, इसको एक और नाम से जानते हैं टेक्सिको नंबर, इसको एक और नाम से जानते हैं टेक्सिको नंबर। तो अगर एग्जाम में पूछ ले कि इनमें से कौन सा टेक्सिको नंबर है तो आपका सही आंसर होगा सत्रह सौ उनतीस, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा नंबर है जिसको हम दो प्रकार से, दो अलग-अलग तरीकों से क्यूब के योग के रूप में लिख सकते हैं। इससे छोटे जितने भी नंबर हैं, एक भी नंबर को हम ऐसे नहीं लिख सकते, ठीक है, इसलिए ये थोड़ा सा स्पेशल नंबर हो गया और इसी को बोलते हैं हार्डी रामानुजन नंबर। आगे बढ़ते हैं, तो अगली दो डेफिनेशन हमारी रह जाएगी क्योंकि class बहुत लंबी हो रही है। तो परिमेय संख्या क्या होती है और अपरिमेय संख्या क्या होती है, सममित संख्या क्या होती है, इसको अपन डिस्कस करेंगे अपनी अगली class में, जो कि आपकी एक छोटी सी class फिर होगी। तो अपनी class वन जो है, है ना, 1.1 जो आपका एक्सरसाइज शुरू किया था वो एक चैप्टर आपका ये खत्म हुआ है, जिसमें दो चीजें हमारी बची हुई है। फिर हम पढ़ेंगे 1.2, अध्याय एक का 1.1 हो चुका है, 1.2 पढ़ेंगे। अब इसका जो पीडीएफ नोट्स है वो मैं आपको उड़ान डिजिटल के ऐप पर डाल दूंगा। आप प्ले स्टोर से उड़ान डिजिटल का ऐप डाउनलोड कर लें और उड़ान डिजिटल का ऐप डाउनलोड कर वहां पर आपको एक फ्री नोट्स का सेक्शन मिल जाएगा, या फिर ये बेच वहां डला है पूरा maths धमाकेदार करके एक बेच डला होगा, ठीक है, maths जबरदस्त करके एक बेच डला होगा, उस बेच में आप जाएंगे, वहां पर आपको ये नोट्स मिल जाएगा पूरा का पूरा हैंड रिटन में, जितना मैंने पढ़ा है वो सारा का सारा नोट्स। और आप तक एग्जाम्स में जितने भी क्वेश्चंस इस टॉपिक से आए हैं वो सारे के सारे प्रश्नों का एक टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगा। तो सारे टेस्ट आप लगा के देख लेंगे तो आपकी एक प्रैक्टिस हो जाएगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने पूरा वीडियो देखा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.